Hi guys, welcome back to my YouTube channel GYAN EV. ये है गाइस Yamaha की तरफ से आने वाले electric scooter, जिसका नाम है guys Yamaha new electric scooter. इस Yamaha new electric scooter की डिज़ाइन की बात करें तो इस scooter की डिज़ाइन काफ़ी अच्छा स्टाइलिश डिज़ाइन इसमें दिया गया है। और ये scooter आगे साइड से देखने में कुछ इस तरह का लगता है दोस्तों। ऊपर साइड में काफ़ी अच्छा ब्लैक और वाइट कलर का वाइजर इसमें लगाया गया और उसके नीचे इस scooter के साइड एलईडी टर्न इंडिकेटर इसमें लगाया गया, जो कि सेम मोटरसाइकिल की तरह एकदम पतला सा इसमें लगाया गया, जो कि वाइजर के साइड में आपको इसमें दिया गया। और उसके नीचे दोस्तों इस scooter के दो राउंड शेप का एलईडी प्रोजेक्ट इसमें हेडलाइट लगाया गया, जो काफ़ी अच्छा दिखने में आगे साइड से ये लगता है। और इस scooter के आगे साइड की सस्पेंशन की बात करें तो इस scooter के आगे साइड में टेलीस्कोपिक फ्रॉक सस्पेंशन लगाया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा और मजबूत सस्पेंशन इसमें लगाया गया है। और इस scooter के आगे साइड के व्हील की बात करें तो आगे साइड में एलॉय व्हील के साथ में 12 इंच ट्यूबलेस टायर इसमें लगाए गए हैं। और इस scooter के आगे साइड में डिस्क ब्रेक इसमें लगाया गया है, जो कि आपको इस वीडियो में दिख रहा होगा। और ये scooter पीछे साइड से कुछ इस तरह का दिखने में लगता है दोस्तों, जो कि आपको इस वीडियो में दिख रहा होगा। इस scooter के पीछे साइड में ऊपर में आपको मजबूत और काफ़ी अच्छा ग्रैब हैंडल इसमें लगाया गया और उसके नीचे दोस्तों एलईडी टेल लाइट लगाया गया और उसके साइड में एलईडी टर्न इंडिकेटर इसमें लगाया गया, जो कि सेम किसी मोटरसाइकिल की तरह ही दिखने में इसका पीछे साइड से लग रहा है। और उसके नीचे दोस्तों इस scooter में नंबर प्लेट लगाने का ऑप्शन इसमें दिया गया। और पीछे साइड की सस्पेंशन की बात करें तो पीछे साइड में मोनोशॉक सस्पेंशन लगाया गया और पीछे साइड में एलॉय व्हील के साथ में 12 इंचेस ट्यूबलेस टायर लगाए गए। एलॉय व्हील के पास में इस scooter के पीछे साइड में हम मोटर लगाया गया, जो कि इस scooter के पीछे साइड के पहिए में फिट किया गया है, जो कि आपको इस वीडियो में दिख रहा होगा। और इस scooter के पीछे साइड में ड्रम ब्रेक लगाया गया है। इस Yamaha new electric scooter की रेंज की बात करें दोस्तों तो इस scooter में आपको 70 किलोमीटर तक की आईडी रेंज इसमें दी गई है और ये scooter 40 किलोमीटर प्रति घंटा की टॉप स्पीड से चल सकती है। और इस scooter में हम मोटर लगाया गया, जो कि इस scooter के पीछे साइड के पहिए में फिट किया गया, जो कि आपको इस वीडियो में दिख रहा होगा। और ये मोटर 1.58 किलोवाट का ये मोटर इसमें लगाया गया। इस scooter की स्पेस की बात करें तो इस scooter में बूट स्पेस काफ़ी अच्छा इसमें दिया गया और इस scooter में लिथियम आयन की बैटरी लगाया गया, जो कि 2.3 किलोवाट की इसमें बैटरी पैक लगाया, जो कि पोर्टेबल बैटरी पैक इसमें लगाया गया है। आप इस scooter की बैटरी को निकाल के कहीं अपने घर पे ले जाके भी आप आराम से यहाँ पे चार्ज कर दे, जो कि इस वीडियो में आपको दिख रहा हो। यहाँ पे इस scooter की बैटरी को चार्ज करने का यहाँ पे पोर्ट इसमें दिया गया और इस तरह से इस scooter की बैटरी इसमें फिट हो जाती है, जो कि आराम से इस scooter की बैटरी को लॉक करने के लिए भी इसमें एक अच्छा सा लॉक लगाया गया है। और इस scooter की फ्लोर बोर्ड के पास भी काफ़ी अच्छा इसमें स्पेस दिया गया, जो कि कोई भी गैस टंकी या तो बड़ा सामान कोई आराम से आप इसमें रख के कहीं ले आ सकते हैं, जो कि आपको इस वीडियो में दिख रहा होगा। इस scooter में डबल बैटरी का ऑप्शन दिया गया है, पर एक बैटरी का आपको अलग से लेना पड़ेगा, जो कि इस वीडियो में आपको दिख रहा होगा। और इस scooter की बैटरी को 0 से 100% फुल चार्ज करने में सात से आठ घंटे का समय लगता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों प्लीज़ पिन कमेंट लिख हमें ज़रूर बताएं। और इस Yamaha new electric scooter की डैशबोर्ड की बात करें तो इसमें डिजिटल डैशबोर्ड लगाया गया है, जिसमें odometer, trip meter, battery percent, range के साथ में बैटरी चार्जिंग टाइम भी यहाँ पे शो करती है। और इस scooter में एक यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी दिया गया जो कि आपको मोबाइल चार्ज करने में आपको आराम होगा। और इस scooter में स्मार्ट की भी दिया गया है जो कि 10 मीटर तक आपको रेंज में इस scooter का लाइट या तो बूट या तो इस scooter को अनलॉक आप आराम से इसमें कर सकते हैं। और इसके साथ में कुछ फीचर्स भी इसमें दिए गए हैं, जैसे कि reverse mode, cruise control, Bluetooth connectivity के साथ में और भी कई तरह का इसमें फंक्शन ऐड किए गए हैं। इस Yamaha new electric scooter की वारंटी की बात करें दोस्तों तो अभी तक वारंटी के बारे में कंपनी की तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई और ना ही इस scooter के प्राइसिंग के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है। और इस scooter की लॉन्च डेट की बात करें तो इस scooter को मार्च 2024 को भारतीय मार्केट में लॉन्च करने की तैयारी में कंपनी लगी हुई है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Subscribe कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। और दोस्तों कमेंट करना ना भूलें। जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।